नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। आज के इस वीडियो में हम आरक्षण से संबंधित ओबीसी आरक्षण, सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण, कौन-कौन सी नौकरी की भर्तियां निकल रही हैं, किस विभाग में कितने पद खाली हैं, इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियों पर चर्चा करेंगे। तो आज का जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स परचेज कर सकती हैं। नौकरियों शैक्षणिक संस्थाओं में दिया जा सकता है सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण। नौकरियों में जैसा कि कई लंबे समय से चर्चा चल रही है, इन शैक्षणिक संस्थाओं नीट आदि में सिलेक्शन के लिए भी सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण दिया जा सकता है। महाधिवक्ता की राय के दृष्टिकोण से देखा जाए तो हाई कोर्ट की छह याचिकाओं पर रोक है, उन्हें छोड़कर बाकी सभी पर मिलेगा राय लाभ। और सरकार का अगला कदम चौंसठ विभागों में एक लाख से ज़्यादा खाली पद भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है। जो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एक प्रमुख कदम उठाया जाने वाला है कि चौंसठ विभागों में लगभग एक लाख से ज़्यादा खाली पद भरने की प्रक्रिया जल्द ही प्रारंभ होगी। प्रदेश में कोरोना के कारण लंबे समय से प्रक्रिया डिले होती जा रही थी, लेकिन इस बार सरकार का पूरा प्रयास है कि चौंसठ विभागों में एक लाख से ज़्यादा खाली पद भरने की प्रक्रिया जल्दी प्रारंभ होगी। महाधिवक्ता, जैसे कि कल की वीडियो में हमने बताया था कि हाई कोर्ट की छह याचिकाओं पर रोक है, उन्हें छोड़कर बाकी सभी पर मिलेगा लाभ। इसको हम विस्तृत रूप से देखते हैं। प्रदेश में ओबीसी को सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने के कानून पर रोक नहीं है। इस लिहाज से राज्य सरकार सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थाओं में अन्य पिछड़ा वर्ग को बढ़े हुए चौदह से सत्ताईस फीसदी आरक्षण का लाभ देने जा रही है। इस बारे में हाई कोर्ट में महाधिवक्ता की ओर से भी सामान्य प्रशासन विभाग ने राय ले ली है, जिसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि जिन छह याचिकाओं पर कोर्ट ने सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने पर रोक लगाई है, उन्हें छोड़कर बाकी सभी तरह की नौकरियों और शैक्षणिक संस्था में आरक्षण लाभ दिया जा सकता है। छह प्रकार में पहले नंबर तो नीट है और शिक्षक भर्ती है, शिक्षक भर्ती के साथ पीएससी के एग्जाम भी हैं, जिन पर अभी फिलहाल रोक लगी है। इसके अलावा अन्य सभी में सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। इस मामले में राज्य इस मामले में राज्य इस मामले में यह बात सामने आई है कि चूंकि मध्य प्रदेश में पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिए जाने को लेकर बनाए गए कानून पर कोई रोक नहीं है, सिर्फ छह याचिकाएं जिन पर हाई कोर्ट में सुनवाई हो रही है उन पर चौदह प्रतिशत आरक्षण रखने का अंतरिम आदेश दिया है। इसलिए पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिए जाने का प्रदेश में कानून लागू है। इस वर्ग को सरकारी नौकरी और शैक्षणिक संस्थानों में बढ़े हुए आरक्षण का लाभ दिया जा रहा है। इस बात का महाधिवक्ता की ओर से सामान्य प्रशासन की ओर भेजे गए अभिमत में भी जिक्र किया गया है। और एक बड़ी खबर आई है कि सरकार जल्दी ही आगामी दिनों में चौंसठ विभागों में रिक्त एक लाख से ज़्यादा पदों को भरे जाने की प्रक्रिया प्रारंभ करने जा रही है। इन भर्तियों में ओबीसी कोई महत्वपूर्ण रूप से लाभ प्रदान होगा। पीएससी चिकित्सा शिक्षा और शिक्षकों की भर्ती में चौदह प्रतिशत आरक्षण लागू रहेगा, जो कि प्रमुख बात है। प्रकरण क्रमांक पाँच हज़ार नौ सौ एक दो हज़ार उन्नीस में पीजी नीट वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में प्रदेश में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण लागू न करने और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा मेडिकल अधिकारी की भर्ती से संबंधित याचिका में इक्कीस इकतीस जनवरी 2020 को अंतरिम आदेश पारित किया गया है कि भर्ती विज्ञापन के हिसाब से की जाए, लेकिन रिजल्ट न्यायालय की अनुमति के बिना घोषित ना किया जाए, जिसे कोर्ट ने 13 जुलाई 2021 को मॉडिफाई कर दिया है, जिसमें कोरोना महामारी के चलते डॉक्टरों की कमी को देखते हुए सूची तो सत्ताईस प्रतिशत के हिसाब से तैयार करने को कहा गया है, लेकिन भर्ती जो है वह चौदह फीसदी के हिसाब से किया जाएगी। अर्थात जो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी वह तो सत्ताईस प्रतिशत के हिसाब से जारी की जाएगी, लेकिन जो भर्ती प्रक्रिया है वह चौदह फीसदी के साथ लागू होगी। शिक्षक भर्ती से संबंधित याचिकाओं में कोर्ट ने 20 जुलाई 2020 को 31 जनवरी 2020 के ही अंतरिम आदेश को लागू किया है। यह है मामला। इस मामले के बारे में यदि देखा जाए तो 2019 में नाथ सरकार लाई थी कानून, हाई कोर्ट ने रोक लगाई थी। 2019 में कमलनाथ सरकार यह कानून लाई थी, हाई कोर्ट ने लेकिन इस पर रोक लगा दी थी। 15 महीने की कमलनाथ सरकार ने पिछड़ा वर्ग का आरक्षण 14 से बढ़ाकर 27 प्रतिशत किया था। इस मामले में पहले मार्च 2019 में अध्यादेश लाकर सरकार ने बढ़ा हुआ आरक्षण लागू किया, जिसे हाई कोर्ट ने स्टे कर दिया। इसके बाद इस मामले को इस दौरान तत्कालीन सरकार द्वारा कैबिनेट से अनुमोदन के बाद जुलाई 2019 में विधानसभा में पारित कराया गया और प्रदेश में सरकारी नौकरियों शैक्षणिक संस्थानों में सत्ताईस फीसदी आरक्षण लागू किया गया। इस कानून के लागू होने के बाद जैसे ही सरकारी भर्तियां शुरू हुई, उनके खिलाफ हाई कोर्ट में छह याचिकाएं दायर हुई और कोर्ट के द्वारा बढ़े हुए आरक्षण पर रोक लगाते हुए चौदह फीसदी आरक्षण दिए जाने की बात कही। इधर सरकार का कहना है कि चूंकि कानून पर कोर्ट की तरफ से किसी तरह की कोई रोक नहीं लगाई गई है, हाई कोर्ट ने लोक सेवा आयोग, चिकित्सा शिक्षा और शिक्षक भर्ती में चौदह प्रतिशत ही ओबीसी आरक्षण लागू किए जाने का अंतरिम आदेश दिया। पहले स्थिति स्पष्ट नहीं थी, अब बड़े आरक्षण का लाभ लेकर भर्तियां कर सकती है सरकार, जो कि पुष्पेंद्र कौरव महाधिवक्ता का बयान आया है कि पिछड़ा वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण दिए जाने पर रोक नहीं है, जिससे सरकारी नौकरियां और शैक्षणिक संस्थानों में 27 फीसदी आरक्षण दिया जा सकता है। करीब एक साल पहले इस मामले में स्थिति स्पष्ट नहीं थी। राज्य सरकार का पत्र लिखकर अभिमत की दिया गया है कि वह बढ़े हुए आरक्षण का लाभ लेकर भर्तियां कर सकती है। हाईकोर्ट में सिर्फ लंबित छह याचिकाओं पर अंतरिम आदेश पारित किया है, इनमें चौदह फीसदी आरक्षण दिए जाने का आदेश है। इसके बाद जो महत्व इन सरकारी विभागों में खाली हैं एक लाख से ज़्यादा पद, तो प्रमुख रूप से देखते हैं कि स्कूल शिक्षा विभाग जो है इसमें दस हज़ार तीन सौ पैंतीस पद रिक्त हैं, स्वीकृत पद तो एक लाख तेरह हज़ार आठ सौ पचास आठ सौ पैंतालीस है।
लेकिन रिक्त पद दस हज़ार तीन सौ पैंतालीस है, जैसे कि लंबे समय से वर्ग एक और दो की नियुक्ति का चल रहा है, लेकिन कोरोना के कारण काउंसलिंग लेट होने के कारण प्रक्रिया धीमी गति से चल रही है। तो उसके बाद ही वर्ग तीन का भी एग्जाम कुछ दिनों में होने वाला है। तो दस हज़ार तीन सौ पैंतीस पद रिक्त हैं, तो जब अपनी तैयारी में निरंतर तैयारी करती रहें। गृह विभाग में सात हज़ार छः सौ इकसठ पद खाली हैं। स्वास्थ्य विभाग में चौदह हज़ार तीन सौ उनचास पद खाली हैं। जनजाति विभाग में छः हज़ार पाँच सौ, वन विभाग में सात हज़ार चार सौ पच्चीस पद खाली हैं। कृषि विभाग में पच्चीस सौ, राजस्व विभाग में पाँच हज़ार, अन्य विभाग में छत्तीस हज़ार पद खाली हैं। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर एक लाख के आसपास पद खाली हैं। तो अपनी तैयारी में निरंतर लगे रहें। साथ ही साथ हमारा चैनल भी हर समय आपके साथ सदुपयोग रहेगा, आपके समय का सदुपयोग करता रहेगा यदि आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। एवं आप हमारी मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा आदि के नोट्स भी परचेस कर सकती हैं। और मुख्यतः सभी एग्जामों में एमपी कॉमन रहता है, तो एमपी आदि के नोट्स भी आप हमसे परचेस कर सकते हैं। Instamojo से जो हमारा नंबर दिया रहता है सत्तर सौ सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पर जाकर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो स्कूल शिक्षा विभाग में दस हज़ार तीन सौ पैंतालीस पद खाली हैं। गृह विभाग में सात हज़ार छः सौ इकसठ, स्वास्थ्य विभाग में चौदह हज़ार तीन सौ उनचास, जनजाति विभाग में छः हज़ार पाँच सौ, वन विभाग में सात हज़ार चार सौ पच्चीस, राजस्व में पाँच हज़ार, कृषि में पच्चीस सौ और अन्य विभागों में छत्तीस हज़ार पद खाली हैं। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे आप हमारे साथ यूँ ही जुड़े रहेंगे और अन्य भी महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको समय समय पर उपलब्ध कराते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। कुछ समय में मुख्य परीक्षा का परिणाम भी आने वाला है, जो जनजातीय आरक्षण का एक सितंबर को फाइनली सुनवाई है, इससे संबंधित जो रिजल्ट निकलेगा तो जल्दी मुख्य परीक्षा का रिजल्ट भी आपके सामने आ जाएगा। और मात्र सितंबर का महीना है आपके पास तैयारी करने के लिए इंटरव्यू, क्योंकि अक्टूबर में फाइनल इंटरव्यू हो जाएगा और नवंबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। साथ ही साथ पीएससी का जो दो हज़ार बीस का एग्जाम हुआ है, इसका परिणाम भी दो चार दिन में आने वाला है, क्योंकि जो इसकी मुख्य परीक्षा है वह तेईस से अट्ठाईस नवंबर को आयोजित की जाएगी और प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का भी आयोजन किया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।